भारत में जिन बीमारियों से सरवाधिक मौते हो रही हैं उसमें लिवर कैंसर का पांचवा स्थान है। आकड़े बताते हैं कि 10 में से 2 लोग लिवर की बीमारी से ग्रसित हो रहे हैं। लिवर कैंसर को हेपाटोसेलुलर कारसिनोमा कहा जाता है। चालिस के बाद अगर जीवन शैली में सेहत की चिंता करते हुए बदलाव नहीं किया जाता है तो लिवर की बीमारी साठ के बाद गमफीर हो जाती है। उल्टी आ रही हो आख और त्वचा का रंग काफी पेला हो गया हो तो ये लिवर कैंसर के संकेध हो सकते हैं। लिवर कैंसर के घरेलू उपचार डाइट या खान पान के आदत लिवर को स्वच और शुद्ध पानी की जरूरत होती है। पानी लिवर को साफ और सेहे तमंद रखता है। पानी खूप पियें। रेड मीट और अलकोह लिवर का दुश्मन है इससे तौबा करें। ज्यादा कैलोरी वाले भोजन करें। क्योंकि लिवर कैंसर में भूच कम लगती है। इसलिए जब खाने का मन करें तो जिस भोजन में कैलोरी की मातरा ज्यादा हो वही खाएं। लिवर कैंसर के मरीजों की डाइट में फल, सबजी के साथ लहसुन, मौसमी, ग्रीन टी, इवाकाडो, हल्दी, अखरोट, पपीता समेत ऐसे सभी फल और सबजी शामिल हो जो लिवर को सेहे तमन बनाती है। लहसुन, लहसुन में काफी मातरा में सलब भर कंपाउट पाया जाता है, जो लिवर जालिम को सक्रिय करता है और शरीर से विशैले रुपए और पदार्थ को निकालने का काम करता है। पदार्थ से सुरक्षा करते हैं। इसमें खास केमिसल कंपाउट फ्लाविनोड पाया जाता है, जो लिवर में फैट जमा नहीं होने देता है और इससे जलाता रहता है। जाया गया है कि लगातार 30 दिनों तक एक अवाकाडो खाने से फैटी और बीमार लिवर ठीक हो जाती है। हल्दी लिवर के सेहत के लिए हल्दी का सेवन बहुत जरूरी है। यहन सिर्फ लिवर की विशाक्त चीजों से सुरक्षा करती है बलकि लिवर की नश्ठ हुई कोशिकाओं का निर्मान भी करती है। काली तुलसी काली तुलसी के सेवन से लिवर कैंसर के वृद्धी रुख जाती है। जौ का पानी पियें। छाज का निमे सेवन करें। अंकुरित चना सुबह को नाश्ठे में खाएं। अंकुरित दाना मेथी का रुपए पियें। गाजर टमाटर का सेवन निमे करें।